निश्चित तौर पर आप सभी लोग सहारा परिवार से जरूर वाकिफ होंगे। सहारा परिवार, सहारा इंडिया परिवार के बारे में आप सभी जानते होंगे। दरअसल अभी हाल ही में देश के सबसे ताकतवर कारोबारी घरानों में से एक सहारा ग्रुप के जो प्रमुख हैं, जो चेयरमैन हैं, सुब्रत राय सहारा जी का बीते दिन जो है निधन हो गया, ठीक है। और मुंबई में उनका जो है इलाज चल रहा था। कोकिला बेन अस्पताल है, काफ़ी बड़ा, और जितने भी बड़े-बड़े जो है उद्योगपति होते हैं, फिल्म स्टार होते हैं, इसी अस्पताल पे इलाज कराते हैं। तो कोकिला बेन अस्पताल पे ही इनका निधन हो गया। लगभग 75 वर्ष की उम्र थी इनकी। उन्होंने दुनिया से अलविदा कह दिया। लेकिन सहारा इंडिया काफ़ी लंबे समय से चर्चा में है। सुब्रत राय सहारा काफ़ी लंबे से समय से चर्चा में है। एक बहुत ही सामान्य जीवन से लेकर के उन्होंने बहुत सारी कंपनियां स्टैब्लिश की, बहुत सारे कारोबार किए। इसके बाद जेल भी जाना पड़ा उन्हें हाल ही में। करोड़ों निवेशक जो है आज आस लगाए हुए हैं कि सहारा इंडिया में जो उनका पैसा फंसा हुआ है वो कभी मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा। इस दिशा में भी हम चर्चा करेंगे, डिस्कशन करेंगे। तो मैं एक स्टोरी की शुरुआत करने जा रहा हूं सहारा इंडिया परिवार को लेकर के। पहले सुब्रत राय सहारा जी के बारे में हम कुछ जानने का प्रयास करेंगे और इसके बाद जो सहारा का घोटाला हुआ, कैसे 24,000 करोड़ रुपए का एक इतना बड़ा घोटाला हुआ जिसके कारण से इनको जेल भी जाना पड़ा, ठीक है। आखिरकार ये क्या था, क्या मैटर था पूरा का पूरा, किस तरीके से मैटर सामने में आया, ठीक है। एक पर्सन थे रोशन लाल, ठीक है, इंदौर के निवासी थे, पेशे से सीए थे और इनके द्वारा ही Sahara India real estate corporation और सहारा हाउसिंग इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेशन की तरफ से जो बॉन्ड जारी किए गए थे, उन सभी बॉन्ड को लेकर के जो अनियमितताएं बरती गईं उसको लेकर इन्होंने एक जो है चिट्ठी लिखी थी। एक जो है बैंक था आपका, एक रेगुलेटरी एक, एक बैंक था आ, जो है नेशनल हाउसिंग बैंक को लेकर के चिट्ठी लिखी गई थी। बाद में मामला सेबी के पास जाता है और फिर सेबी वर्सेस सहारा ये मुद्दा काफी लंबा चलता है, ठीक है। तो अभी हम इस पे बात करेंगे क्या क्या मैटर है, किस तरीके से जो है इस मैटर को लेकर के हमें डिस्कस करना है। तो कहाँ पे ये पूरी बात थी, आज करोड़ों लोग जो है आस लगाए हुए हैं और निवेशक बहुत सामान्य परिवार से जुड़े हुए थे। जो सहारा इंडिया के निवेशक थे ना, वो बहुत सामान्य परिवार से, ऐसे तबके के लोग आते हैं जिनके पास बहुत आम पूंजी होती है, आम कैपिटल होती है और हर तरीके के लोग भी थे, ठीक है, दो हर तरीके के लोग थे। तो जो है सुब्रत राय सहारा जी का अभी हाल ही में निधन हुआ, 75 वर्ष की उम्र में इन्होंने जो है अंतिम सांस ली। अब पूरा एक बार सहारा इंडिया और सुब्रत राय सहारा जी के बारे में जानते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया मैं दो सेशन में पूरी कहानी डिस्कस करूंगा। एक सेशन ये हो सकता है तीन सेशन भी हो जाए, लेकिन एटलीस्ट क्रम से सारा कुछ आपका होता रहेगा। आप लोगों को सीक्वेंस से ही सेशन देखने हैं, ठीक है। पहला सेशन है ये आपका और इस सेशन में मैं आपको प्रॉपर डिस्कशन करूंगा। देखिए, सहारा देश की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक थी, आप सभी को पता होगा। इसके कई सारे वेंचर थे, कई सारी चीजों को लेकर काम कर रही थी, ठीक है। और हो सकता है आप लोग भी इससे प्रभावित रहे हों। चलाने वाले एक ही हैं, सुब्रत राय सहारा, और एक बहुत बड़ा परिवार था, बहुत बड़ा एम्प्लॉय ग्रुप था, इतने सारे एजेंट काम करते थे सहारा में। लगभग 11 लाख से ज्यादा कर्मचारी सहारा इंडिया परिवार से जुड़े हुए थे। 11 लाख, आप सोच सकते हैं, बहुत ह्यूज संख्या है। और ये सिर्फ कोई ऐसा नहीं था कि बैंकिंग के सेक्टर में ही थी, ये रियल एस्टेट के सेक्टर में थी, फाइनेंस के सेक्टर में थी, इंफ्रास्ट्रक्चर के सेंटर में थी, मीडिया के से, जो है मीडिया आपको पता होगा सहारा का एक चैनल भी चलता था, न्यूज चैनल भी चलता था आपका, इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में भी थी, हेल्थ केयर में भी थी, रियल एस्टेट में थी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में थी, स्पोर्ट में भी थी। आपको पता होगा क्रिकेट टीम में सहारा इंडिया की स्पॉन्सर हुआ करती थी एक समय पे, है ना, सहारा इंडिया परिवार स्पॉन्सर हुआ करती थी। और 11 सालों तक जो है टीम इंडिया का स्पॉन्सर रहा, 11 साल छोटा मोटा नहीं है। और आपको और बता दूं, आईपीएल में एक टीम होती थी आपकी पुणे वॉरियर्स, शायद आपको पता हो, पुणे वॉरियर्स टीम के मालिक भी सुब्रत राय सहारा ही थे। आईपीएल में इनकी एक खुद की क्रिकेट टीम भी थी, पुणे वॉरियर्स करके। तो मतलब आप समझ सकते हैं इससे कि ये एक कितनी बड़ी कंपनी रही होगी और कैसे जो है ये सब कुछ बदल जाता है 28 फरवरी 2014 को। 28 फरवरी 2014 के बाद सब कुछ बदल जाता है। इतनी बड़ी कंपनी कैसे जो है खाक बन जाती है, कैसे सुब्रत राय सहारा को जो है जेल जाना पड़ता है, लाखों लोगों का भरोसा अचानक से टूट जाता है, ठीक है। तो एक बार समझने का प्रयास करेंगे। 1978 में 2000 रुपए से शुरुआत करने वाले, अरबों रुपए का साम्राज्य बनाने वाले कैसे सुब्रत राय सहारा सलाखों के पीछे पहुंच जाते हैं, उसकी पूरी कहानी समझाने का प्रयास करते हैं, ठीक है। उससे पहले मैं थोड़ा सा सुब्रत राय सहारा जी के बारे में बताऊंगा, ठीक है। आपको शायद पता हो, अ, 2013 की घटना है। मैं एक घटना का जिक्र करना चाहता हूं, एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है सुब्रत राय सहारा जी के बारे में। अ, ये वाला आप दृश्य शायद आपको पता हो, ये दृश्य है, शायद ये बहुत चर्चा में रहा उस समय। ये बात है 6 मई 2013 की। देश भर से सैकड़ों बसों में सवार होकर के लोग जो है लाखों की संख्या में लखनऊ पहुंचे। लखनऊ में एक बाहरी इलाके में बड़े सड़क में एक बड़ी मैदान थी, वहां पे लोगों को इकट्ठा किया गया। लगभग मैदान कितना बड़ा था, 30 फुटबॉल ग्राउंड से भी बड़ा मैदान था, ठीक है। इन लोगों का सिर्फ का एक ही मिशन था। क्या मिशन था? एक साथ राष्ट्रगान गा करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना। और ये सपना था एक व्यक्ति का, सुब्रत राय सहारा का।
ध्यान से समझिएगा, क्योंकि इससे पहले ये रिकॉर्ड पाकिस्तान के पास था। पाकिस्तान में एक साथ लोगों ने ये जो है, तो सुबह लगभग करीब 10 बजे लाउड स्पीकर से अनाउंसमेंट किया गया और सहारा श्री के नाम से प्रसिद्ध आपके सुब्रत राय सहारा जो है पहुंचे और सहारा श्री जिंदाबाद के नारे लगते हैं। सहारा श्री के नाम से जानते थे सहारा जी को, ठीक है। मैदान पे लाखों लोग मौजूद हुए, आप देख सकते हैं, ठीक है। और एक ड्रेस होती थी सहारा की, ब्लैक पैंट होता था, व्हाइट शर्ट और टाई होती थी। तो इसी ड्रेस में आप देखिए लोग कैसे जो है यहाँ पर इकट्ठे हैं। एक साथ सभी ने एक लाख इक्कीस हजार छह सौ तिरपन लोगों ने एक साथ मिलकर के राष्ट्रगान गाया और एक रिकॉर्ड बन जाता है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड। भारत के नाम पे है, सुब्रत राय सहारा के द्वारा बनाया गया था। कितने लोग हैं? एक लाख इक्कीस हजार छह सौ तिरपन लोग। इतने लोगों ने मिलकर के क्या किया, एक साथ राष्ट्रगान गाया, ठीक है। तो सुब्रत राय सहारा बहुत बड़ा नाम है, लखनऊ में जो है पूरा गोमती नगर बनाया इन्होंने, ठीक है, बहुत बड़ा कार्य किया है। अब एक बार मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूं कि सहारा इंडिया ने क्या-क्या काम किए। मतलब आप सोचिए कि ये ऐसे छोटी-मोटी कंपनी नहीं है, एयरलाइन से लेकर रियल एस्टेट तक इनका जो है व्यापार और बिजनेस था, ठीक है। मैं यहाँ पे कुछ व्यापार, ये एयरलाइन देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ एयर सहारा, ये एयरलाइन चलती थी सहारा इंडिया की, समझ रहे हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी स्थापना की गई थी और उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी उड़ानें शुरू हो गई थी एयर सहारा, तो एयरलाइन भी चलती थी, ठीक है। 2007 में जो है कहते हैं कि जेट एयरवेज को इसने खरीद लिया था, जेट एयरवेज को खरीदा और जेट लाइट के नाम से रीब्रांडिंग की गई। जेट लाइट जो चलती थी वो भी आपकी सहारा की ही आपकी होती थी। इसके बाद देखिए ये मुंबई का एक जगह है और सबसे महंगा जगह है लोनावाला का नाम आपने सुना होगा। वहां पर 10,600 एकड़ में इनके द्वारा एम्बी वैली बनाई गई थी। क्या बनाई गई थी? एम्बी वैली, ठीक है। तो एम्बी वैली का निर्माण भी सहारा श्री के द्वारा ही ये किया गया था। आप सोच सकते हैं कितनी महंगी क्षेत्र था और ये भारत का पहला प्लान्ड हिल सिटी भी कहा जाता है इसको, एम्बी वैली को। ये भी सहारा के द्वारा बनाया गया। ऐसे करके हाउसिंग के कई सारे प्रोजेक्ट थे, ठीक है। कोई ऐसा नहीं है कि ये कोई एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है, ऐसे करके कई सारे शहरों में इसको बनाया गया। एम्बी वैली के अलावा बहुत सारे, गोमती नगर हो गया आपका, कई सारी चीजें ये आप देख सकते हैं। ये हिल एरिया है लोनावाला मुंबई में और इसको जो है डेवलप किया गया एम्बी वैली के तौर पे, ठीक है। तो ये आपको पता होगा। ये इनके द्वारा चैनल भी चालू किया गया था, सहारा के अभी भी चैनल हैं आपके। 2003 में पहला न्यूज चैनल इन्होंने अपना सहारा समय लॉन्च किया था। तो सहारा समय मनोरंजन को लेकर के कई सारे चैनल इनके चलते हैं, ठीक है, सहारा इंडिया परिवार को। इसके बाद कई सारे रीजनल मूवी इंटरटेनमेंट चैनल भी लॉन्च किए गए, सहारा मनोरंजन करके कई सारी चीजें।
सहारा वन मोशन पिक्चर के जरिए बॉलीवुड की कई सारी फिल्में भी रिलीज कराई गई, तो फिल्म इंडस्ट्री में भी इनका जुड़ाव था। इससे आपको आइडिया लगेगा कि ये छोटी मोटी कंपनी नहीं थी, ये देश की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक थी जो कि नेस्तना नाबूद हो गई, ठीक है। फिर इसके बाद सहारा इंडिया ने जो है टीम इंडिया को 11 साल तक स्पॉन्सर किया, छोटी मोटी बात नहीं है। 2001 से लेकर 2013 तक जो भी आपकी जर्सियां देखेंगे आप, अभी जैसे आप बायजूस को देखते हैं ना, बायजू का जो है आ, सहारा इंडिया, वो जो टीम इंडिया की जर्सी होती है उसमें बायजू लिखा होता है ना, वैसे ही पहले ये आप देख सकते हैं, मैं आपको जर्सी दिखाता हूं, सब सहारा ही स्पॉन्सर करता था, यहां पे लिखा हुआ है ना सहारा इंडिया, ठीक है। तो आप सोच सकते हैं छोटी मोटी कंपनियों में से नहीं थी, एक बड़ी कंपनी है, ठीक है। इसके बाद सहारा के द्वारा पुणे की जो पुणे वॉरियर्स टीम थी आईपीएल की 2011 में, इसमें शामिल हो गई, इसने टीम बना ली, ठीक है। इसके बाद 2013 में सहारा की स्थिति जब खराब हो गई, ये जो पूरा मैटर हुआ आपका, ठीक है, सेबी के बीच में विवाद चालू हो गया, उसके बाद से स्पॉन्सरशिप खत्म हो जाती है, ठीक है। तो ये तो आपको मैंने बताया कि सहारा इंडिया कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं थी, सहारा इंडिया एक बहुत बड़ी कंपनी हुआ करती थी, लाखों लोगों का भरोसा और विश्वास रहते थे और उनके पीछे एक व्यक्ति थे, ये व्यक्ति थे सुब्रत राय सहारा, ठीक है। कैसे स्कैम हुआ, क्या हुआ, इस पे हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार हम सहारा श्री के बारे में जानने का प्रयास करते हैं कि कैसे सहारा श्री जो है इनका जीवन रहा, कैसे इन्होंने संघर्ष किया, कैसे बहुत कम पूंजी से लेकर के इतने बड़े बिजनेसमैन बन गए, इतने बड़े बिजनरी बन गए। बहुत सारे जो है राजनीतिक दल भी इनके साथ जुड़े हुए थे, कई सारे फिल्म इंडस्ट्री, फिल्म स्टार इनसे जुड़े हुए थे, अटल बिहारी वाजपेयी भी इनकी तारीफ करते थे, है ना। लगातार जो है अटल जी ने इनको ग्लोबल अचीवमेंट, कई सारे समाज सेवा, कई सारे क्षेत्र में पुरस्कार मिले थे। तो जो है या फिर समाजवादी पार्टी से इनका जुड़ाव देखने को मिलता है, कई सारे मुद्दे थे, ठीक है। तो कैसे एक जो है आपका एक जो है डिवेंचर जारी किया था इनके द्वारा, optionally fully converter convertible debenture जारी किया गया था, जिसको हम OFCD कहते हैं। उसके बाद जो है पूरा का पूरा मुद्दा बनता है, ठीक है। अब चलिए एक बार थोड़ा सा सहारा श्री के बारे में जानने का प्रयास करते हैं कि कब इनका जन्म हुआ, क्या इनका जो है जीवन रहा, किस तरीके से अपने जीवन में ये उपलब्धियां इन्होंने पाई। देखिए, सहारा श्री का जन्म हुआ देश की आजादी के तुरंत बाद। सभी लोग थोड़ा सा इनके बारे में जरूर जानें। देखिए, आप में से बहुत सारे लोग हैं, कई लोग कह रहे हैं सर मेरे चाचा जी सहारा में एजेंट थे, और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो आ, सहारा में आप लोगों का भी अकाउंट होगा घर में किसी के सदस्य का, आप लोग इंतजार कर रहे होंगे कि सहारा में जो पैसा जमा किया है वो पैसा कब आएगा। अभी सरकार के द्वारा एक सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल भी लॉन्च किया गया है, आप सभी को पता होगा, और उस रिफंड पोर्टल में आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया होगा।
तो एक सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल का है, उसके बारे में भी मैं बताऊंगा कि सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल के माध्यम से जो हमारा सहकारिता मंत्री हैं अमित शाह जी, उनके द्वारा बोला गया है कि लोगों को पैसा वापस किया जाएगा जो सहारा के निवेशक हैं। अभी पाँच हजार करोड़ रुपए जो है सरकार के द्वारा वापस करने की बात की गई है। ठीक है, चलिए, तो सुब्रत राय कैसे जो है सहारा श्री बनते हैं। पहले तो इनका जन्म हुआ दस जून को, दस जून उन्नीस सौ अड़तालीस को इनका जन्म हुआ सुब्रत राय का। ठीक, बिहार के अररिया में इनका जन्म हुआ, लेकिन ज्यादातर समय इनका कलकत्ता में बीता। माता का नाम छवि था, पिता का नाम सुधीर चंद्र रॉय था। ठीक है, शुरुआती शिक्षा जो है वहीं पे होली चाइल्ड स्कूल है वहां से हुआ। बाद में जो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा प्राप्त किया इन्होंने। शुरुआत में बहुत साधारण जीवन था, नमकीन बेचते थे अपने, ठीक है, नमकीन स्नैक्स बेचते थे आपके। एक छोटा सा स्कूटर था इनके पास, लेब्रेंटा स्कूटर था। वहां पे जो है ये जया प्रोजेक्ट प्रोडक्ट के नाम से इनका एक प्रोडक्ट था जया प्रोडक्ट, उससे नमकीन बेचा करते थे। ठीक है, उन्नीस सौ अठहत्तर में इन्होंने गोरखपुर में एक छोटा सा ऑफिस बनाया और वहीं से उसी ऑफिस से सहारा की नींव रखी। लाखों लोग इससे जुड़ते चले गए समय के साथ और सहारा जो है सुब्रत राय सहारा बन गए और सहारा से सहारा श्री बन गए। तो दरअसल इनके जीवन की शुरुआत कब होती है? उन्नीस सौ अठहत्तर से प्रॉपर शुरुआत होती है जब सहारा की नींव रखी गई। ठीक है, ये आप समझने के प्रयास करिएगा। ठीक है, अब देखिए अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार चौदह को सब कुछ बदल गया। उन्नीस सौ अठहत्तर में दो हज़ार रुपए से शुरू हुई जो अरबों रुपए का साम्राज्य था सुब्रत राय सहारा का, सहारा श्री सलाखों के पीछे पहुंच गए। ठीक है, इनकी कंपनियों के ऊपर आरोप लगा और ये आरोप किसी और ने नहीं लगाया, सेबी ने लगाया। मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। चौबीस हजार करोड़ रुपए, दरअसल ये पूरी रकम है चौबीस हजार चार सौ करोड़ रुपए, इतना पैसा सुप्रीम कोर्ट ने सुब्रत राय को निवेशकों का वापस लौटाने के लिए कहा। अभी भी केस चल रहा है, ठीक है, अभी भी अब तो बका भारत सरकार इसमें आकर के जुड़ गई है और भारत सरकार का सहकारिता मंत्रालय आकर के जुड़ गया है। तो ये मैटर काफी लंबा चला। ठीक है, इनकी दो कंपनियों को नियमों के खिलाफ लोगों से पैसा निवेश कराने का आरोप लगाया गया और ये आरोप क्या था, इस सब चीजों को लेकर मैं आपको आगे डिटेल में डिस्कस करूंगा नेक्स्ट सेशन में, प्रॉपर हमारा चर्चा होगी इसको लेकर के। तो ये केस लंबा चलता रहा, अभी भी चल रहा है। लोगों का पैसे को लेकर सरकार ने सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल जो है आपका लॉन्च किया है। अब इसको लेकर मैं आपको, आपको बहुत थोड़ा सा सिंपली बताता हूं, फिर इसको मैं नेक्स्ट सेशन में बहुत डिटेल में बताऊंगा। ठीक है, इनके द्वारा सहारा का जो मतलब पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट था, वो कॉन्सेप्ट था जो बैंकिंग सेक्टर से जुड़े हुए थे।
दरअसल मेन कॉन्सेप्ट यही था कि लोगों से बहुत कम जो है पूंजी जो है, मतलब ऐसा नहीं है सर, लोगों की जो भी पेइंग कैपेसिटी हो, किसी के पास दस रुपए है तो दस रुपए पर डे, बीस रुपए पर डे, तीस रुपए पर डे, चालीस रुपए पर डे, पचास रुपए पर डे, और जिसके पास ज्यादा है उससे बड़ा राशि, जो भी राशि हो, लोगों से जो है इन्वेस्ट कराया जाए और इन्वेस्ट करा करके जो है काफी सारा निवेशकों के द्वारा पैसा जो है इन्वेस्ट लिया गया। ठीक है, अब दरअसल मैं यहां पर थोड़ा सा आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि दरअसल जो पूरा का पूरा मैटर है ये एक डिवेंचर का है। ठीक है, एक डिवेंचर लॉन्च किया गया था और उस डिवेंचर में जो है काफी जो है नियमों को लेकर के आपाधापी हुई, उसको लेकर आरोप प्रत्यारोप लगे और वो आरोप प्रत्यारोप जो है काफी हद तक सही पाए गए और उसको लेकर फिर मामला सेबी के पास गया, सेबी से सुप्रीम कोर्ट तक गया और सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा बोला कि आपको पैसा पूरा जो है वापस कराना। दरअसल पैसा सेबी के पास पहुंच भी गया है, पच्चीस हजार करोड़ रुपए सेबी के पास है पैसा। ठीक है, अब वो पैसा निवेशकों तक कैसे पहुंचेगा, ये सबसे बड़ी चीज है। दरअसल एक डिवेंचर था, ऑप्शनली फुली कन्वर्टेबल डिबेंचर। ठीक है, ये एक आपकी डेट सिक्योरिटी होती है जो कि जो जारी करता होता है, जैसे सहारा इंडिया इसमें जारी करता थे, उसके द्वारा कैपिटल इकट्ठा करने के लिए, मतलब किसी भी बड़ी कंपनी को अपना कैपिटल इकट्ठा करना हो तो अपने डिवेंचर वो पब्लिक में ला सकती है और ऑप्शनली फुली कन्वर्टेबल डिवेंचर इनके द्वारा लेकर के आया गया था। ये एक डेट सिक्योरिटी थी, मतलब ऋण बॉन्ड था आपका, और इसके तहत जो है पूंजी जुटाने का काम इनके द्वारा किया गया। और जब जारीकर्ता के द्वारा बाद में जब मैच्योरिटी अवधि हो जाती है तो निवेशक को ब्याज के साथ जो है भुगतान करना होता है। ठीक है, तो दरअसल पूरा का पूरा मैटर इसी को लेकर के था कि जब जो है इनके द्वारा चौबीस हजार करोड़ रुपए इकट्ठा किए गए थे ओएफसीडी के माध्यम से। ठीक है, ओएफसीडी यही जो मैंने आपको बताया, ऑप्शनली फुली कन्वर्टेबल डिबेंचर, इसके माध्यम से चौबीस हजार करोड़ रुपए इन्होंने इकट्ठा किया। जब सेबी को पता चला कि इसको लेकर के इनके द्वारा लगभग टोटल ढाई करोड़ निवेशक थे, उनसे ये पैसा पूरा का पूरा इकट्ठा किया गया था। फिर सेबी ने कहा कि जो भी ये बॉन्ड जारी किए गए, डिवेंचर्स जारी किए गए, इससे उनको अनुमति नहीं ली गई। अनुमति के साथ साथ इसमें नियमों में अनियमितता बरती गई। जब मैटर सेबी के पास पहुंचा, 2012 में सुप्रीम कोर्ट के पास मैटर पहुंचा तो सहारा को सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप 15 परसेंट ब्याज के साथ सेबी के पास पैसा पूरा का पूरा जमा करेंगे। सभी डिटेल सेबी के पास जमा करने के लिए कहा गया कि किनका जो है 27 ट्रकों में लोगों के डॉक्यूमेंट भेजे गए थे। आपको पता है 27 ट्रक भेजे गए थे सेबी के पास, उसमें पूरे डॉक्यूमेंट भेजे गए थे। सभी डिटेल्स भी सेबी के पास जमा करने के लिए कहा ताकि निवेशकों को उनका पैसा लौटाया जा सके। ठीक है, और 127, माफ करिएगा, 127 ट्रक भेजे गए थे, ये पूरे ओएफसीडी के डॉक्यूमेंट्स भेजे गए थे। लेकिन कालांतर में ये पैसा लौटाया जा पाने में शुरुआती दौरान पे मतलब नहीं पर पाए। तीन महीने का टाइम दिया गया था शुरू शुरू में सहारा को, और तीन महीने के भीतर सेबी को पंद्रह परसेंट ब्याज के साथ पैसा जमा करने की बात की गई थी, लेकिन वो फिर पैसा जमा नहीं हो पाया और अंतोगतो सहारा को, सुब्रत राय सहारा जी को जेल में, जेल जाना पड़ा। इस मुद्दे को लेकर लगभग 2016 तक जेल में रहे, फिर इसके बाद लगातार पैरोल में रहे, ठीक है। तो वो सब चीजें मैं आपको बताऊंगा इसको लेकर के क्या पूरा का मुद्दा है, क्या पूरा मैटर है सुब्रत राय सहारा को लेकर। इसको लेकर जो नेक्स्ट सेशन होगा उसमें हम पूरी चर्चा यही करेंगे कि सहारा इंडिया का घोटाला क्या है, ठीक है, कैसे ये मुद्दा सामने आया, क्या-क्या बात रही। आज मैंने आपको एक थोड़ी सी पृष्ठभूमि बताई है, वो अभी इसको इन डेप्थ बताएंगे। इसके बाद एक सेशन में आपका लेकर के आऊंगा कि जो निवेशक हैं जिन्होंने पैसा जो है इसमें लगा रखा है उनको कैसे सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे जो है उसके माध्यम से पैसा उन तक पहुंच सकता है। लेकिन अब देखिए सरकार के ऊपर है, सरकार कितनी गंभीरता से इसको लेती है, क्योंकि अभी भी पोर्टल बहुत अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहा है, पोर्टल में बहुत सारी खामियां हैं, रजिस्ट्रेशन करने में लोगों को बहुत दिक्कतें आ रही हैं, लोगों को एक भरोसा और विश्वास नहीं है। सरकार के द्वारा बोला गया कि पहले चरण में हम केवल दस हजार रुपए ही आपके वापस करेंगे, तो मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, अभी लोगों के मन में बहुत सारी दुविधाएं हैं, क्योंकि इसमें जो है ना बहुत निम्न तबके के लोग हैं जिनके पास मतलब टोटल कैपिटल किसी के पास दो लाख रुपए थे, धीरे धीरे करके इकट्ठा किए थे, पूरे खत्म हो गए, चार लाख थे वो खत्म हो गए। तो लोगों ने बहुत मेहनत करके जो पैसा जमा किया था, एक भरोसा टूटता है बैंकिंग सिस्टम से। इसलिए सरकार को चाहिए कि यदि सरकार के पास पैसा पहुंच चुका है, सेबी के पास पैसा है, तो निवेशकों का पहले निवेशकों की सही पहचान की जाए और उन तक पैसा पहुंचाया जाए, इस दिशा में काम किया जाए। सरकार इस दिशा में काम भी करे, बस थोड़ा सा इसमें और सक्रिय होने की जरूरत है, लोगों के साथ संवाद करने की जरूरत है, है ना। तो इस दिशा में जो भी होगा वो डिस्कशन हम करेंगे आगे आने वाले सेशन में। आज के लिए इतना ही रखते हैं, बस मैं आपको धीरे-धीरे नेक्स्ट सेशन में पूरी तस्वीर साफ करूंगा, उसके नेक्स्ट सेशन में बाकी की चीजें बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट सेशन से आप लोग जरूर जुड़िएगा, क्रम से थोड़ा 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 करके हम लोग समझते जाएंगे, ठीक है। चलिए।